क्या आप लोग जानना चाहते हैं कि mukhyamantri maiya samman yojana क्या है? आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और यहाँ पे महीने कितने पैसे मिलेंगे, कौन-कौन से स्टेट वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं, आप लोग सब कुछ जानना चाहते हैं। अगर आप लोग आवेदन कर दिए हैं, अगर आपको अभी तक पैसा आपके खाते में नहीं आया है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके कैसे अपने खाते में पैसे मंगा पाएंगे वही बताऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और यहाँ पे आपको एक comment कर देना है कि आप लोग कौन सी स्टेट से ये वीडियो को देख रहे हैं। अब सबसे पहले बता देता हूँ कि आप लोग mukhyamantri maiya samman yojana में आप लोग आवेदन कैसे कर सकते हैं। इसके पहले बता दूं कि ये क्या है। तो महिलाओं के लिए jharkhand सरकार द्वारा mukhyamantri maiya samman yojana का शुरुआत किया गया है। इस योजना में सरकार राज्य के मूल निवासी 21 वर्ष से 50 वर्ष के बीच की महिलाओं को हर महीने 1000 रुपये की सहायता प्रदान करेगी। राज्य की इच्छुक महिलाएं जो इस योजना से हर महीने 1000 रुपये की राशि प्राप्त करना चाहती हैं उन्हें आवेदन करना होगा। अब आप लोग जानना चाहते हैं इसमें हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, क्या क्राइटेरिया है, पहले बता देता हूं। फिर जैसे आप लोग आवेदन कर चुके हैं, आपका नाम भी आ गया है, लेकिन अगर अभी तक आपके खाते में पैसा नहीं आया है तो पैसा कैसे आएगा वही बताऊंगा। पहले बता देता हूं कि यहाँ पे क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, क्या-क्या क्राइटेरिया, जैसे आप लोग नए अभी आवेदन नहीं किए तो आपको क्या-क्या करना होगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए पहले डेट थी जो कि महिला mukhyamantri maiya samman yojana का लाभ लेना चाहती हैं उन्हें 3 अगस्त से 18 अगस्त के बीच आवेदन फॉर्म जमा कराना होगा, लेकिन अब यहाँ पे डेट बढ़ चुकी है। अब सबसे पहले बता दूं इसमें डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे और क्या-क्या यहाँ पे आपको लाभ मिलेगा। जैसे आप लोग यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं, jharkhand सरकार द्वारा mukhyamantri maiya samman yojana के अंतर्गत राज्य की 21 से 50 वर्ष के बीच की सभी महिलाओं को हर महीने 1000 रुपये दिया जाएगा। इस योजना का लाभ jharkhand राज्य की 40 से 45 लाख महिलाओं को दिया जाएगा। राज्य की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग से संबंध रखने वाली महिलाएं इस योजना में फॉर्म भरकर हर महीने 1000 रुपये यानी कि प्रतिवर्ष 12,000 रुपये की राशि प्राप्त कर सकती हैं। अब आपको बता दूं, जैसे आप लोग इसे पात्रता जानना चाहते हैं, jharkhand सरकार द्वारा शुरू की गई mukhyamantri maiya samman yojana का लाभ राज्य के मूल निवासी महिला आवेदन कर सकती हैं। आपका jharkhand का मूल निवासी होना चाहिए और यहाँ पे अगर आप महिला गरीब रेखा के अंतर्गत जीवन यापन करती है तो वह इस योजना में आवेदन के लिए पात्र हैं। इसके अलावा परिवार का कोई सदस्य सरकारी नौकरी में कार्यरत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे ये इनका यहाँ देखे पात्रता है। अब यहाँ पे दस्तावेज जानना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट जानना चाहते हैं तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, राशन कार्ड होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, मोबाइल नंबर, आवेदन पत्र। अगर आप लोग आवेदन पत्र चाहते हैं वो कैसे मिलेगा वही बताऊंगा। यहाँ पे bank passbook, passport size photo, आधार से लिंक मोबाइल नंबर और यहाँ पे घोषणा पत्र आपको चाहिए। अब जैसे आप लोग आवेदन करना चाहते हैं दोस्तों, यहाँ पे पहले आवेदन के दो ऑप्शन थे, अब यहाँ पे एक ऑप्शन है। पहले यहाँ पे था ऑफलाइन भी कर सकते थे, ऑनलाइन भी कर सकते थे, लेकिन अभी ऑनलाइन वाला बंद हो गया है, ऑफलाइन कर सकते हैं। और जैसे आप लोग ऑनलाइन वाली साइट चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। और जैसे ही यहाँ पे ऑनलाइन चालू होगा तो वहाँ से भी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। जैसे आप लोग ऑफलाइन करना चाहते हैं, ऑफलाइन के लिए यहाँ पे देखिए इनके ऑफिशियल साइट में साफ साफ शो कर रहा है, jharkhand mukhyamantri maiya samman yojana, महिलाओं को प्रति माह एक हज़ार रुपये आर्थिक सहायता मिलेगी। योजना के तहत राज्य की 21 से 50 वर्ष के बीच की सभी वर्ग समुदाय की गरीब व जरूरतमंद महिलाओं को प्रति माह एक हज़ार रुपये आर्थिक सहायता दी जाएगी। पूरे jharkhand में कैंप लगाकर लाभुकों से आवेदन लिया जाएगा। तो यहाँ पे ये इस तरह आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जो कैंप लगेंगे, आपके ग्राम पंचायत में आंगनबाड़ी पे जाना है या आपके ग्राम पंचायत के जो सरपंच है वहाँ पे जाना है, तो वहाँ से आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। नहीं कैंप लगेगा, कैंप के माध्यम से आप लोग कर पाएंगे। और बहुत जल्द यहाँ पे इनका ऑफिशियल वेबसाइट चालू हो जाएगा, तो आप लोग ऑनलाइन भी कर पाएंगे। लेकिन जैसे आप लोग पहले ही आवेदन कर चुके हैं, अभी तक आपके खाते में पैसा नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी लोगों के पास पैसा जा रहा है, तो अभी तक आपके खाते में पैसा नहीं आया है, तो आप तुरंत जाइए, आपको अपने बैंक में जाना है, आपको चेक करा लेना है कि आपके बैंक में आधार कार्ड लिंक है कि नहीं। अगर लिंक नहीं है तो आपको ज़रूर लिंक करा लेना है। आपको फर्स्ट काम ये करना है। सेकंड काम आपको ये करना है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड है कि नहीं, रजिस्टर्ड है कि नहीं। अगर नहीं है तो आपको ये भी करा लेना है। और आपके बैंक खाते में आपका मोबाइल नंबर ऐड है कि नहीं, आपको ये तीन काम करा लेने हैं। आपको जैसे आप इतना करा लेंगे, अपडेट करा लेंगे, तो फिर ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपके खाते में पैसे आ जाएगा। और जैसे आपके सब कुछ अपडेट है, अगर आपके खाते में पैसा नहीं आया है तो आपको ये कर लेना है, आपके पास जितने भी खाते हैं सबको जाके चेक करा लेना है। क्योंकि यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पोर्टल जो है, यहाँ पे आधार कार्ड वगैरह सबमिट होता है और यहाँ पे आधार कार्ड के माध्यम से ही आपके खाते में पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं। तो आपके आधार कार्ड से जो जो खाता लिंक होगा, किसी भी खाते में आपका पैसा जा सकता है। तो आपको बैंक में जाके आपको ये सब कुछ अपडेट करा लेना है और आपके पास जितने भी खाते हैं सभी को चेक करा लीजिए, किसी न किसी में भी पैसा आया होगा। अगर और कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं।